तो दोस्तों ये जो pressure cooker आप देख रहे हैं, इसमें लगभग आधे घंटे से दाल पक रहा है, मगर अभी तक पका नहीं है, क्योंकि इसके साइड से आप देख ही सकते हैं इसमें गैस लीक हो रहा है। तो आपको लग रहा होगा कि इसका वाशर ख़राब होगा, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं, इसमें वाशर प्रॉब्लम नहीं है, इसमें जो प्रॉब्लम है वह कुछ और है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसका कारण बताने वाला हूं और इस प्रॉब्लम को ठीक करने का एक यूनिक सा तरीका आपको बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल mechanical search. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि इस Pressure cooker से गैस लीक हो रहा है, और मैं आपको दोबारा बता देता हूं कि इसमें जो प्रॉब्लम है gas leakage का, वह इसके वाशर से नहीं है। इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों वह कुछ और है, जिसको इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस Pressure cooker को दोबारा चेक करेंगे कि लीक कहाँ पर हो रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक साइकिल में हवा डालने का जो पंप होता है उसको लेंगे और उस पंप में हम एक छोटा सा पाइप लगाएंगे और इस पाइप के थ्रू हम Pressure cooker में हवा डालेंगे, जिससे कि हम इसका जो लीकेज है उसे पता कर लेंगे। तो दोस्तों हम इस तरह से एक पाइप लगा दिए यहाँ पर। अब क्या करेंगे, इसके अंदर हवा डालेंगे और इस Pressure cooker के ऊपर हम क्या करेंगे, पानी डालेंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि लीक कहाँ कहाँ पर हो रहा है। तो इस तरह से हमने फिट कर दिया है इस पाइप को और इसके ऊपर हम यहाँ पर पानी डालेंगे। दोस्तों पानी डालने से क्या होगा कि हवा जब हम अंदर डालेंगे तो हवा की अगर लीक रहेगा तो उसके हवा के द्वारा यहाँ पर बुलबुले दिखने लगेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पर लीकेज हो रहा है और कितना लीकेज हो रहा है। तो दोस्तों इस तरह से हमने पानी डाल दिया है। अब आप साफ-साफ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पानी की बुलबुले साफ-साफ देखने को मिल रहा होगा, यानी कि इधर यहाँ पर लीक हो रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आपको भी पता चल चुका है कि इस Pressure cooker में leakage problem है, मगर दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है वह वाशर से बिल्कुल नहीं है। तो दोस्तों प्रॉब्लम कहाँ पर है, कैसे है, मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। दोस्तों हम क्या करेंगे, इसका जो ढक्कन है उसे पहले यहाँ पर से खोल लेते हैं। तो चलिए हम इस ढक्कन को यहाँ पर से खोल लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से मैंने इसका जो ढक्कन है उसे ओपन कर लिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका जो वाशर यहाँ पर लगा हुआ है उसे भी बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों ये जो वाशर आप देख रहे हैं वह काफ़ी नर्म है, काफ़ी सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। इसे कुछ लगभग एक से दो हफ्ते पहले बदला गया है। तो दोस्तों वाशर जब ख़राब होता है तो वह हार्ड हो जाता है और जगह में कई जगह फटे हुए आपको देखने को मिल जाता है, कटा हुआ, अगर वाशर ख़राब रहता तो। मगर दोस्तों इस वाशर में ऐसा कुछ नहीं है। तो दोस्तों इसका आप प्रॉब्लम आखिर कहाँ पर है मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो ढक्कन है यहाँ पर से टेढ़ा टेढ़ा आपको दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों कारण यही है कि इसमें जो गैस लीक होने का इसका वाशर कारण नहीं है। तो दोस्तों क्या होता है कि जब इसमें वाशर लगा हुआ रहता है तो दोस्तों इसके नीचे में इसमें गैप मिल जाता है हवा को बाहर जाने के लिए। तो जैसे हम इसमें वाशर लगा दिए और हम इसमें यूज करते हैं तो वाशर तो दबा रहता है, मगर दोस्तों जो टेढ़ा हुआ है तो वहाँ पर इसका जो वाशर सही से ढक्कन के बॉडी से चिपक नहीं पाता, जिस कारण से गैस लीक हो जाता है। दोस्तों इस प्रॉब्लम को आप चाहे तो प्लायर की मदद से ठीक करने की कोशिश कर सकते हैं, मगर दोस्तों इसमें शायद नहीं होगा, इसमें और भी इसका हालत ख़राब हो सकता है। तो आपको मैं एक यूनिक सा ट्रिक बताने वाला हूँ, यानी कि यूनिक सा तरीका बताने वाला हूँ। तो आपको एक कील लेना है या कोई बोल्ट लेना है और उसका मोटाई वाशर की मोटाई जितना होना चाहिए उससे कम होगा फिर भी चल जाएगा, उससे मोटा नहीं लेना है। तो आपको क्या करना है, एक कील या बोल्ट लेना है, उसको जहाँ पर डैमेज है उसे ठीक करने के लिए जिसका जितना उसका गोलाई है उसके हिसाब से आपको इसको मोड़ देना है। इस बोल्ट को आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने यहाँ पर मोड़ा है। तो ठीक इसी प्रकार से आपको जो बोल्ट है, जो कील है, उसे आपको गोल मोड़ लेना है जहाँ पर आपको डैमेज ठीक करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हम मुझे डैमेज जो है उसे ठीक करना है, तो इसके हिसाब से मैं इसको ढलान बनाकर इस बोल्ट को मोड़ लिया है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, इस बोल्ट को आपको रख कर हल्की हल्की ठोकना है। तो दोस्तों हम क्या करें, यहाँ पर इस बोल्ट को यहाँ पर रखेंगे जहाँ पर डैमेज है। तो आपको यहाँ पर भी सावधानी रखना होगा, बहुत ही सावधानी, गलती नहीं होना चाहिए। आपको सिर्फ बोल्ट को ही यहाँ पर ठोकना है धीरे धीरे। तो इससे क्या होगा दोस्तों, जो बोल्ट की मोटाई वाशर की मोटाई की जितना है, तो जो खांचा है दोस्तों इस ढक्कन का वह काफ़ी एकदम तैयार हो जाएगा, जो टेढ़ा मेढ़ा यहाँ पर हुआ है, जिससे कि हम जब वाशर लगाएंगे तो वह काफ़ी अच्छे से इस बॉडी के साथ चिपक जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ काफ़ी एकदम क्लीन हो चुका है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें हम इसका जो वाशर है उसको दोबारा यहाँ पर लगाएंगे। तो चलिए हम इसका जो वाशर है उसे लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका जो वाशर है वह एकदम अच्छे से बॉडी के साथ चिपक रहा है। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि इसका जो प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो चुका होगा। तो इसे टेस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, दोबारा से हम इसमें हवा के थ्रू इसे चेक करेंगे। तो चलिए हम इस ढक्कन को यहाँ पर इस कुकर में लगा लेते हैं और फिर से वही तरीका अपनाते हैं पंचर चेक करने का। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर इसका लीकेज चेक करेंगे। तो इस तरह से हमने फिट कर दिया है। अब दोबारा हम यहाँ पर पानी डालेंगे, तो उसके बाद अब हम हवा डालेंगे और हमें पता चल जाएगा कि इसमें लीक हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इसमें हम काफ़ी हवा डाल दी है और आप देख सकते हैं इसमें कहीं पर से भी बुलबुले देखने को नहीं मिल रहा है। यानी कि दोस्तों इसका जो leakage problem था, जो कि इसका ढक्कन टेढ़ा हो चुका था, तो यहाँ पर उस प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो चुका है। तो हम यहाँ पर दोबारा पानी डालकर आपको चेक करके दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हैं किसी भी तरह का इसमें बुलबुले देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि इस कुकर का प्रॉब्लम था वह सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।